नमस्कार, कैपिटल टीवी देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ श्रेया राज। उत्तर प्रदेश के जालौन जिले में एक महिला सिपाही के साथ तैनात कांस्टेबल पे हैवानियत का आरोप लगा है, जिसके बाद पूरे पुलिस महकमे में हड़कंप मच गया है। पीड़ित महिला सिपाही ने इस घटना की शिकायत खुद सीनियर अधिकारियों को दी, जिसके बाद महिला सिपाही की शिकायत पे पुलिस ने आरोपी के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर कार्रवाई शुरू कर दी है। क्या कुछ है पूरा मामला, जानने के लिए देखिए ये हमारी खास रिपोर्ट।
यूपी के जालौन जिले में महिला सिपाही से दुष्कर्म का सनसनीखेज मामला सामने आने से पुलिस विभाग में हड़कंप मचा हुआ है। जिले में तैनात महिला सिपाही से उसी के साथ तैनात सिपाही ने हैवानियत की वारदात को अंजाम दिया है। पीड़ित महिला सिपाही ने इस घटना के बारे में उच्च अधिकारियों को अवगत कराया, जिसके बाद महिला सिपाही की शिकायत पे पुलिस ने आरोपी सिपाही के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर कार्रवाई शुरू कर दी है। बता दें कि घटना उरई मुख्यालय से पचपन किलोमीटर दूर Nadigaon Thana की है, जहां एक महिला सिपाही ने अपने साथ तैनात सिपाही करमवीर सिंह के खिलाफ हैवानियत का मुकदमा दर्ज कराया है। महिला सिपाही का आरोप है कि उसके साथ तैनात रहे सिपाही करमवीर ने कई बार उसके साथ हैवानियत की वारदात को अंजाम दिया। जब भी उसने इस घटना की शिकायत करने का प्रयास किया तो सिपाही ने जान से मारने की धमकी दी, लेकिन आरोपी सिपाही करमवीर के ट्रांसफर होने पे घटना की शिकायत पीड़ित महिला सिपाही ने उच्च अधिकारियों को बताई, जिसके बाद Nadigaon Thana में केस दर्ज किया गया। वर्तमान में पुलिस लाइन में तैनात सिपाही करमवीर बीते दिनों Nadigaon Thana में तैनात था, जहां उसने महिला सिपाही के साथ हैवानियत की वारदात को अंजाम दिया था। महिला ने बताया कि दोनों एक ही थाने में तैनात थे। उसी दौरान उनके बीच नजदीकियां बढ़ी और मौके का फायदा उठाकर आरोपी पुलिस कांस्टेबल ने उसके साथ कई बार हैवानियत की। महिला सिपाही ने पुलिस को बताया कि जब भी उसने आरोपी सिपाही का विरोध किया तो उसने महिला को जान से मारने की धमकी दी। महिला की शिकायत में पुलिस अधिकारियों को इस बात की भी जानकारी दी गई कि आरोपी पुलिस कांस्टेबल शादीशुदा है। महिला कांस्टेबल ने डर की वजह से लंबे समय तक शिकायत नहीं की।
बता दें कि आरोपी के ट्रांसफर होने के बाद महिला ने इस पूरे मामले की सच्चाई पुलिस अधिकारियों के सामने रखा। वहीं घटना के बारे में जालौन के पुलिस अधीक्षक डॉक्टर ईरज राजा ने बताया कि महिला सिपाही की शिकायत के आधार पर आरोपी कांस्टेबल के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। साथ ही संबंधित थाने को जांच के आदेश दिए गए हैं। इस खबर में फिलहाल इतना ही। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए capital tv uttar pradesh. नमस्कार।